स्वागत है फ्रेंड्स आपके अपने चैनल biharboardguruji में। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्लास ट्वेल्व के Political Science के। मैंने आज की वीडियो में Chapter-5 लिया है। सो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, चैनल में फर्स्ट बार विजिट किए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देंगे। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, ध्यान दीजिए। 18 मई 1974 में पोखरण में किया गया परमाणु परीक्षण के समय भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, 18 मई 1974 में पोखरण में किया गया परमाणु परीक्षण के समय जो भारत के प्रधानमंत्री थे उस टाइम कौन थे? इनमें से चार ऑप्शन है, राइट आंसर आपको कमेंट में बताना है, ठीक ना। चलिए क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Indira Gandhi. Finally A will be the right answer, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्त में भी शेयर कीजिए ताकि आपका दोस्त भी इस वीडियो में लाभ ले सके। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मार्च 1983 में नई दिल्ली में गुट हुए गुट निरपेक्ष आंदोलन के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिए। मार्च 1983 में नई दिल्ली में हुए गुट निरपेक्ष आंदोलन के शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? इनमें से चार ऑप्शन है, राइट आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो फाइनली इसका राइट आंसर हो जाएगा इंदिरा गांधी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इंदिरा गांधी, ठीक ना, यानी B will be the right answer. Video को 2 से 3 मिनट देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा ये सब क्वेश्चन जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। सो फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जस्टिस पार्टी किस राज्य से संबंधित पार्टी थी? ठीक है, जस्टिस पार्टी किस राज्य से संबंध पार्टी थी? गुजरात या उड़ीसा या बिहार या मद्रास। फाइनली चार ऑप्शन है, इनका राइट आंसर आपको बताना है। तो फाइनली इसका राइट आंसर हो जाएगा मद्रास हो जाएगा। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? मद्रास हो जाएगा, ठीक ना। D will be the right answer हो जाएगा। चलिए फटाफट हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करेंगे। 1967 में हुए बिहार विधानसभा चुनाव के बाद बिहार में किस प्रकार की सरकार बनी? यानी 1967 में हुए बिहार विधानसभा चुनाव के बाद बिहार में किस प्रकार की सरकार बनी? देखिए इनमें चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर आपको बताना है 24 नंबर का। फाइनली इसका राइट आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा संयुक्त विधायक दल की सरकार। क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? संयुक्त विधायक दल की सरकार हो जाएगा, ठीक ना, यानी कि A will be the right answer हो जाएगा, ठीक है, संयुक्त विधायक दल की सरकार फाइनली, ठीक ना, A will be the right answer हो जाएगा। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को अपने स्क्रीन पे देखेंगे। इसमें क्या करा, ध्यान दीजिए। गैर कांग्रेसवाद का नारा किसने दिया? यानी नॉन कांग्रेसिज्म, कांग्रे कांग्रेज्म का नारा किसने दिया? यानी गैर कांग्रेसवाद का नारा किसने दिया? चार ऑप्शन है, बताइए।
पहला ऑप्शन आपका है लालू यादव, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया या चौधरी चरण सिंह। तो गैर कांग्रेसवाद का नारा किसने दिया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा राम मनोहर लोहिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राम मनोहर लोहिया ने गैर कांग्रेसवाद का नारा दिया था। पच्चीस का C will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम अपने स्क्रीन पे ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इसमें कह रहा है कि उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव के बाद बिहार में किस पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनी? उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव के बाद बिहार में किस पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनी? ठीक ना, कांग्रेस, लोकदल, भारतीय क्रांति दल या वामपंथी दल। छब्बीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारतीय क्रांति दल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? भारतीय क्रांति दल यानी C will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में किन राज्यों की विधानसभाओं में कांग्रेस को बहुमत नहीं मिला? यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ के आम चुनाव में किन राज्यों की विधानसभा सभाओं में कांग्रेस को बहुमत नहीं मिला था? ठीक है, उन्नीस सौ सड़सठ के जो आम चुनाव हुआ था तो उनमें किन राज्यों की विधानसभाओं में कांग्रेस को जो है बहुमत नहीं मिला था? बिहार विधानसभा में, उत्तर प्रदेश विधानसभा में, पश्चिम बंगाल विधानसभा में या सभी में? तो सत्ताईस का राइट आंसर आप लोग बताने की कोशिश कीजिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा जी हाँ फ्रेंड्स, सभी में। क्या हो जाएगा? सभी में। Finally D will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा, ध्यान दीजिए। इसमें कह रहा है कि भारत में प्रथम कम्युनिस्ट पार्टी यानी भारत में प्रथम कम्युनिस्ट मुख्यमंत्री कौन थे? जी हाँ फ्रेंड्स, भारत में प्रथम कम्युनिस्ट मुख्यमंत्री कौन थे? चार ऑप्शन दिया हुआ है, राइट आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो भारत में प्रथम कम्युनिस्ट मुख्यमंत्री जो थे वो कौन थे? ई एम एस नम नंबूदरीपाद। ठीक है, ई एम एस नंबूदरीपाद थे। नंबूदरीपाद नाम थोड़ा कठिनाई है, बस याद रख लेना है। E M S Namboodiripad. Finally D will be the right answer हो जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन देखिए कितना इंपॉर्टेंट है। जवाहरलाल नेहरू का निधन किस वर्ष हुआ? बताइए, जवाहरलाल नेहरू का निधन किस वर्ष हुआ था? चार ऑप्शन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ को हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ चौंसठ। बोर्ड मॉडल क्वेश्चन है, याद रख लीजिए। जवाहरलाल नेहरू का जो निधन हुआ था वो उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ था, ठीक ना, यानी उनतीस का जो है C will be the right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ध्यान दीजिए। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? आपको पता ही है कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, चार ऑप्शन है, तो क्या हो जाएगा? प्रतिभा पाटिल। ठीक है, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल ही थी, आप लोग को पता ही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ? जी हाँ फ्रेंड्स, बताइए भारत में प्रथम आम चुनाव कब हुआ? तो भारत में प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में ही हुआ था। ठीक है, उन्नीस सौ बावन में भारत में प्रथम आम चुनाव हुआ था। Finally A will be the right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है निम्न में से कौन कौन सा एक देश नहीं है? जी हाँ फ्रेंड्स, निम्न में से कौन सा एक देश नहीं है? तो म्यांमार तो देश है, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन से ही आप लोग पता लगाइए, म्यांमार देश है, भारत देश है, चीन देश है। तो जाहिर सी बात है ये जो है हांगकांग ये देश नहीं है ना। बत्तीस का C will be the right answer. आशा करता हूँ फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होती है वीडियो को लाइक करके अपने दोस्त में भी शेयर कीजिए ताकि आपको भी पता चल जाए और अपना फ्रेंड को भी पता चल जाए कि ये सब क्वेश्चन आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट मैंने सेलेक्ट किया हूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल में फर्स्ट बार अभी तक विजिट किए हैं फर्स्ट बार तो चैनल को सब्सक्राइब एक बार कर के लीजिए ताकि बेल आइकॉन को भी दबाइए ताकि आपका जो भी वीडियो मैं डालूंगा ना वो सबसे पहले आप तक तो पहुंच पाएगा, ठीक ना। तो मिलते हैं आप तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, आपका दिन शुभ हो।